केंद्र सरकार भी हमने देखा है न्यूज़ के माध्यम से, गृह मंत्रालय ने रिपोर्ट भी मांगी है। तो स्वाभाविक रूप से इन सब विषयों का आकलन करने के बाद जो भी उचित कदम होगा सरकार व पार्टी उठाएगी। कोर्ट में भी विषय गया हुआ है, इसके विषय में भी आप जानते हैं।
Sambit ji, minutes after you form, BJP formed fact-finding committee, TMC also formed the committee and they said that this committee will be sent to Manipur to take stock of the situation there. How do you react?
So the answer of the Bengal government is whataboutery. वहाँ भी हुआ है तो यहाँ भी होगा, क्या ये उत्तर है? बावन लोगों का मर जाना असेंबली इलेक्शन में, 45, 45 लोगों की मृत्यु panchayat के इस बार के चुनाव में, शर्म से जहाँ हम सबको सर झुका लेना चाहिए वहाँ व्हाटअबाउटरी हो रही है कि वहाँ भी हुआ था तो क्या हो गया, यहाँ भी होगा। मुझे लगता है ये बहुत शर्मनाक स्टेटमेंट है बंगाल के TMC पार्टी द्वारा, उनको क्षमा मांगनी चाहिए।
Sambit ji, एक सवाल है, आप दावा कर रहे हैं कि 45 लोगों की जान गया है जिस तरह की हिंसा हुई है, ये हिंसा, अ, जो हुआ है इसके लिए क्या आप एनआईए या, अ, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन की मांग करेंगे?
यस मैम। देखिए, मैं दावा नहीं कर रहा हूँ कि 45 लोगों की हत्या हुई है। आज सारे अखबारों में 42 प्लस 3 ये संख्या छपी है और मैं मीडिया पे संपूर्ण विश्वास करता हूँ कि जिस दिन से चुनाव घोषित हुए हैं आज तक 45 लोगों की जान गई है। मीडिया ने बहुत ही जिम्मेदारी के साथ छापा होगा, आंकड़ों के साथ छापा होगा। और जहाँ तक एनआईए एवं सीबीआई की जाँच का विषय है, स्वाभाविक रूप से इसमें कोई दो मत नहीं है कि हमारी होम मिनिस्ट्री हो और बाकी जो पार्टियाँ हैं सभी ने अपने डिमांड्स को रखा है। तथ्य के आधार पर इस विषय पर पार्टियाँ भी और सरकार भी आगे बढ़ेगी।
सर एक प्रश्न है,
तो sambit patra को आप सुन रहे हैं। पश्चिम Bengal में जिस तरीके से चुनाव के साथ साथ हिंसा हुई है, इस पर वो पत्रकारों के सवाल के जवाब दे रहे हैं।
रह रही है सीमा हैदर नाम की, अब वहाँ पे डाकू धमकी दे रहे हैं कि अगर भारत सरकार इसको वापस नहीं करती है तो हम पाकिस्तान में रहने वाले सभी हिंदुओं को प्रताड़ित करेंगे और मंदिरों पर हमला करेंगे।
देखिए, मैंने इस न्यूज़ में इससे अनभिज्ञ हूं अभी, मुझे लगता है पूरी जानकारी के बाद ही मुझे इस पे कमेंट करना चाहिए।
panchayat चुनाव के दौरान कैसे बमबाजी हुई, मतपेटियाँ तक लूट ली गई, sambit patra को फिर से सुनिए।
दिल्ली पे, दिल्ली में जो बारिश हो रही है, हम देख रहे हैं केजरीवाल सरकार तो बहुत खाना बीजेपी साथ रही, तो उस पर कुछ आप
ये स्वाभाविक रूप से बारिश हो चाहे दिल्ली में कुछ भी हो, केजरीवाल सरकार और उनका एक रवैया रहता है कि दूसरों के कंधे के ऊपर जिम्मेदारी डाल देना और राजनीति करना। मुझे लगता है आज पूरे देश में जिस प्रकार से बारिश का प्रकोप है, हम टीवी के माध्यम से और बाकी माध्यमों से देख रहे हैं, ये संवेदनशील विषय है। लोगों के घर बह जाने, लोगों का जान चला जाना, ये राजनीति का विषय कदाचित नहीं है। सभी सरकारें, चाहे किसी भी पार्टी की हो, एकजुट होकर इस पर काम करना चाहिए। जिस प्रकार की ओछी राजनीति मैं देख रहा हूं, Twitter के माध्यम से भी कुछ लोग दोषारोपण करने का काम दिल्ली में बैठ के कर रहे हैं। मुझे लगता है कि जब चुनाव लड़ते हैं और कहते हैं कि जिम्मेदारी मेरी है, जब एडवर्टाइजमेंट पे करोड़ों खर्च करते हैं तो ज़िम्मेदारी लेने पर भी तनिक सी जमीर खर्च करनी चाहिए। थोड़ा सा करोड़ों खर्च जब एडवर्टाइजमेंट में है तो थोड़ा सा खर्च जमीर पे भी होना चाहिए।
देखिए किसके नेतृत्व में कमेटी है? जो चार चार सदस्यीय कमेटी जा रही है किसके नेतृत्व में जा रही है?
नहीं, वो कमेटी आपको पूरा पेपर दिया गया है।
समिति एक सवाल है, गहलोत सरकार में एक मंत्री है राजेंद्र गुढ़ा।
और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने TMC पर एक बार फिर से बड़ा आरोप लगाया है। बंगाल में लोकतंत्र दम तोड़ रहा है, sambit patra press conference कर रहे हैं। ऐसी हिंसा इससे पहले कभी भी नहीं देखी गई, सरकार प्रायोजित हत्याएँ हुई हैं। यह भी कहा गया कि जो कोर्ट का ऑर्डर था उसे फॉलो नहीं किया गया। चुनाव में 45 लोगों की हत्या कर दी गई, panchayat चुनाव यहां पर हुआ तो उसी दौरान बमबाजी की घटनाएँ देखने को मिली। सिर्फ इतना ही नहीं, खुलेआम मतपेटियां तक लूट ली गई। अब सवाल ये पूछा कि राहुल गांधी बंगाल पर बात क्यों नहीं करते? बंगाल में लगातार हिंसा बढ़ती चली जा रही है। सवाल यही, क्या पश्चिम बंगाल में चुनाव बगैर हिंसा के होगा?
बंधुगण, आप सभी जानते हैं कि जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, हमने लगभग 6000 पोलिंग बूथों पे रीपोलिंग का डिमांड किया था। इस कदर एक बायसनेस के साथ ये पोलिंग हुई है। आप सबने सुना था सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने क्या कहा था। सुप्रीम कोर्ट ने तागीद किया था राज्य सरकार को कि आप सही तरीके से तटस्थ होकर केंद्रीय बल के साथ, सेंट्रल फोर्सेस के साथ चुनाव कराइए। सेंट्रल फोर्सेस तो गई, मगर डिप्लॉयमेंट जो सेंट्रल फोर्सेस के हुए उनका ठीक तरह से डिप्लॉयमेंट राज्य की सरकार ने नहीं किया। जो सेंसिटिव बूथ होती है उनकी संख्या छुपाई गई, सेंसिटिव बूथ का डाटा दिया नहीं गया। सेंट्रल फोर्सेस के होने के बावजूद 45 लोगों की हत्या, यह दिखाता है कि राज्य सरकार किस प्रकार से एक प्रायोजित रूप से इन हत्याओं को अंजाम दे रही थी। यह एक स्टेट स्पॉन्सर्ड मर्डर है। दिन दहाड़े हत्या की गई है केवल इसलिए क्योंकि आप TMC को वोट नहीं कर रहे। और ये कोई केवल भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का मर्डर नहीं है, इसमें कांग्रेसी भी हैं, इसमें कम्युनिस्ट पार्टी के लोग भी हैं, इसमें बाकी पार्टी के लोग भी हैं, ऐसे लोग भी हैं जिनका राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, वो केवल वोटिंग करने जा रहे हैं। ऐसे लोगों की हत्या हुई है। जब इस प्रकार का दृश्य Social Media और फेसबुक में हम देखते हैं तो मैं कई बार सोचता हूं कि अगर यही दृश्य कोई भाजपा शासित राज्य से आ रहा होता तो हाहाकार मच गया होता। ये सारे नेता, ये जो हाथ पकड़ पकड़ के कभी बेंगलुरु में खड़े होते हैं तो कभी किसी और राज्य में खड़े होते हैं, महाठगबंधन का दृश्य दिखाते हैं। कहां है वे सारे नेता? कहां है लालू प्रसाद यादव? कहां है नीतीश जी? कहां है वो मोहब्बत की दुकान खोलने वाले राहुल गांधी? कहां है ये सारे महाठगबंधन के नेता?